नमस्कार, आदाब। Newsclick के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज 23 मार्च है, शहीद आजम भगत सिंह का शहादत दिवस। एक ऐसा स्वाधीनता का योद्धा, एक ऐसा विचारक, एक ऐसा दार्शनिक, एक ऐसा लेखक, एक ऐसा पत्रकार, इतनी कम उम्र में 23 वर्ष, जब वो शहीद हुए तो उनकी उम्र 23 साल थी। 23 मार्च 1931 को उन्हें फांसी दी गई थी। इतनी कम उम्र में उनकी वैचारिकी, उनका दर्शन, उनका चिंतन, उनका कामकाज, उनका संगठन और उनका कौशल बेमिसाल है इतिहास में। और जिस तरह के विचार उनके हैं, आज के सत्ताधारी इस मामले में बड़े उस्ताद हैं कि स्वाधीनता आंदोलन के जिस बड़े नेता का नाम लीजिए वो सबको एप्रोप्रिएट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन भगत सिंह का जब नाम आता है तो वो भागते हैं दूर। ऐसा लगता है कि उन, उनकी तमाम कोशिशें उनका हाथ जला डालेंगी। बहुत पहले भगत सिंह को एक केसरिया पगड़ी पहनाने की कोशिश की गई थी तस्वीरों में, जबकि भगत सिंह केसरिया पगड़ी कभी अपने जीवन में नहीं पहने। भगत सिंह के जीवन और दर्शन पर शोध करने वाले लोगों ने उनकी चार तस्वीरों की चर्चा की है और बताया है कि उनके जीवन में कुल चार तस्वीरें थीं और जिन दो तस्वीरों में उन्होंने पगड़ी बांधी, एक बचपन की तस्वीर थी स्कूल की और एक बाद के दिनों की तस्वीर थी जब वो किसी स्कूल के कार्यक्रम में वो गए थे और वहां सफेद रंग की उन्होंने पगड़ी बांधी थी और किसी कलर की उन्होंने पगड़ी नहीं बांधी। एक बार वो खुले बालों के साथ एक जगह बैठे हैं चारपाई पर और एक वो तस्वीर जो संभवतः दिल्ली आसपास की है, जब वो एक अंग्रेजी किस्म का जो हैट वो पहने हुए हैं, वो तस्वीर उनकी बहुत लोकप्रिय है। लेकिन आज हम बात करेंगे भगत सिंह से क्यों आज के जो मौजूदा सत्ताधारी हैं वो नहीं अपने को जोड़ सकते, क्यों उनके विचार से, उनके दर्शन से, उनकी धारा से वो भागते हैं, वो डरते हैं। ऐसा लगता है कि वो अगर छूने की भी कोशिश करेंगे तो भगत सिंह उनके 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 दायरे में नहीं आएंगे।
विवेकानंद का नाम लीजिए, शास्त्री जी का नाम लीजिए, सुभाष का नाम लीजिए, सबको जिस, जिस ढेर सारे लोगों को वो अप्रोप्रिएट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन भगत सिंह की तरह कभी वो नहीं देखते। गांधी को भी वो कोशिश जरूर करते हैं कि उनको भी अप्रोप्रिएट कर लिया जाए, लेकिन वो बीच में गोडसे जी आ जाते हैं। जी माफ़ कीजिएगा, ये उन्हीं लोगों की शब्दावली है। गोडसे जी आ जाते हैं तो गांधी भी बड़ी मुश्किल हो जाती है, लेकिन भगत सिंह की ओर तो वो देख ही नहीं पाते। हम आज बात करेंगे कि ऐसा क्या है भगत सिंह में कि इस देश के जो सत्ताधारी आज के हैं, जो इस देश की वो धारा, वो राजनीतिक विचारधारा जो सांप्रदायिकता को, जो देश के इतिहास को पीछे ले जाने की कोशिश में लगी हुई है, वो क्यों उनसे इस कदर दूर है, क्यों उनको याद नहीं करती ठीक से, क्यों नहीं उनके विचारों के अनुसार चलने की कोशिश करती है। आइए हम भगत सिंह को कोट करते हैं और मैं जो भगत सिंह ने लिखा उसको उद्धृत करूंगा और देख देख कर करूंगा ताकि उस महान शहीद के एक एक शब्दों को मैं शब्दशः आपके सामने पेश कर सकूं। भगत सिंह ने बहुत महत्वपूर्ण बात कही थी 1927 में, और उस वक्त मशहूर जो पंजाबी पत्रिका थी जिसमें वो लिखते थे, जिसके संपादकीय से भी वो जुड़े थे, कीर्ति। कीर्ति मैगजीन में छपे एक लेख में जो धर्म पर वो क्या कहते हैं, जो हिंदुस्तान की आज हालत है, जो अपने देश की आज स्थिति है, ऐसा लगता है कि उस वक्त भी कुछ उसी तरह की स्थितियां कमोबेश थोड़ा बदली हुई परिस्थिति थी। उस समय औपनिवेशिक भारत था, साम्राज्यवादी राज था, लेकिन आज अपने लोग राज कर रहे हैं अपने देश के, लेकिन वो जिस तरह से धर्म का दुरुपयोग कर रहे हैं शायद उस वक्त भी हो रहा था। और उस पर वो क्या कहते हैं, इन धर्मों ने हिंदुस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। अभी पता नहीं कि धर्म के नाम पर होने वाले दंगे भारतवर्ष का कब पीछा छोड़ेंगे। <clears throat> जहां तक देखा गया है, इन दंगों के पीछे सांप्रदायिक विचार के राजनीतिकों और अखबारों का हाथ है। आज के मीडिया पर जब हम टिप्पणी करते हैं कि किस तरह वो विभाजन को बढ़ावा देता है, किस तरह वो समाज में विघटन को बढ़ावा देता है, किस तरह Communalism को भी बढ़ावा देता है, भगत सिंह के समय भी हालात लगभग उसी तरह के थे। जितना भी प्रेस था उस समय मीडिया नहीं कहा जाता था, लेकिन अखबारों पर जो वो कहते हैं, सुनिए अब आगे। पत्रकारिता के बारे में वो क्या कहते हैं, अपने समय की पत्रकारिता के बारे में। पत्रकारिता का व्यवसाय जो किसी समय बहुत ऊंचा समझा जाता था, आज बहुत गंदा हो गया है। ये भगत सिंह के शब्द हैं।
ये लोग एक दूसरे के विरुद्ध बड़े मोटे मोटे शीर्षक देकर लोगों की भावनाएँ भड़काते हैं। आज के टेलीविज़न चैनलों को अगर आप देखिए, उनकी हेडलाइंस को, उनकी ब्रेकिंग न्यूज़ को, तो आपको लगेगा कि ऐसा कि उस समय टेलीविज़न तो नहीं थे, लेकिन अखबारों में शायद वैसा ही कुछ होता था। तो मोटे मोटे शीर्षक देकर लोगों की भावनाएँ भड़काते हैं और परस्पर सिर फुटौवल करवाते हैं। टेलीविज़न चैनलों के न्यूज़ रूम में जिस तरह की डिबेट आज होती है, आप समझ सकते हैं कि शायद उस समय की पत्रकारिता का आज विस्फोटक विस्तार हुआ है। भगत सिंह आगे क्या कहते हैं? अखबारों का असली काम क्या है? इस पर अखबारों का असली कर्तव्य लोगों को सूचना देना है, शिक्षा देना, ज्ञान बढ़ाना, लोगों के दिलो दिमाग से संकीर्णता को निकालना है, सांप्रदायिक भावना को हटाना है, परस्पर मेल मिलाप बढ़ाना है और भारत की साझी राष्ट्रीयता को बनाना है। लेकिन इन्होंने अपना मुख्य कर्तव्य अज्ञान फैलाना, संकीर्णता का प्रचार करना, लोगों को सांप्रदायिक बनाना, लड़ाई झगड़े करवाना और भारत की साझी राष्ट्रीयता को नष्ट करना बना दिया है। यही कारण है कि भारत की वर्तमान दशा पर विचार कर आँखों से रक्त के आँसू बहने लगते हैं और दिल में सवाल उठता है कि भारत का बनेगा क्या। भगत सिंह के भी दिमाग में उस वक्त 1927 में यह सवाल था कि जिस तरह के हालात भारत में हैं, जिस तरह का वर्गीय चरित्र है समाज का, जिस तरह का की वर्ण व्यवस्था है, जिस तरह की राजनीति है, उसमें कैसा भारत बनेगा। लेकिन वो सिर्फ निराशा के गर्त में समाज को नहीं ढकेलने वाले व्यक्ति थे, वो एक क्रांतिकारी थे। वो आगे क्या कहते हैं? लेकिन इस समय कुछ भारतीय नेता भी मैदान में उतरे हैं जो धर्म को राजनीति से अलग करना चाहते हैं। झगड़ा मिटाने का ये सबसे सुंदर इलाज है कि धर्म को राजनीति से अलग कर दिया जाए और हमें इसका समर्थन करना चाहिए। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भगत सिंह पंजाब के थे, उस समय अंग्रेजी शासन था, तो भगत सिंह सिर्फ पंजाबी और अंग्रेजी जानते रहे होंगे। ऐसा नहीं है। भगत सिंह हिंदी भी बहुत अच्छी जानते थे, वो हिंदी में लिखते थे। कानपुर से गणेश शंकर विद्यार्थी के संपादन में निकलने वाला यशस्वी हिंदी अखबार प्रताप में वो कॉलम लिखते थे अलग-अलग नामों से, ताकि ब्रिटिश हुकूमत के खुफिया पहुँच न सकें कानपुर के उस अखबार के दफ्तर जहाँ वो कई बार अंडरग्राउंड होने पर शरण लेते थे। बलवंत के नाम से भी उन्होंने लिखा और हिंदी में लिखते थे।
भगत सिंह अंग्रेजी में लिखते थे, भगत सिंह पंजाबी में लिखते थे और भगत सिंह लिखते तो नहीं थे लेकिन वो संस्कृत भाषा भी जानते थे। तो मैं आपको अछूत समस्या पर लिखा उनका लेख जो कीर्ति, जो पंजाबी पत्रिका थी, उसको मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। उसकी कुछ ऐसी बातें जो बेहद महत्वपूर्ण हैं और जो बताती हैं कि भारत की समाज व्यवस्था को, भारत की वर्गीय संरचना को, भारत की वर्ण व्यवस्था और वर्ण और वर्ग की के बीच क्या रिश्ते हैं और उस समय की राजनीति में क्या रिफ्लेक्ट हो रहा था, किस तरह का नेतृत्व था और वो कैसे अछूत समस्या को देख रहा था, इस पर मैं समझता हूं कि उनके इन वक्तव्यों से एक बहुत जो बहुत ही महत्वपूर्ण रोशनी पड़ती है। विद्रोही उपनाम से ये लेख छपा था। वो कहते हैं, हमारे देश जैसे बुरे हालात किसी दूसरे देश के नहीं हुए। यहां अब अजब अजब सवाल उठ रहे हैं। एक अहम सवाल है अछूत समस्या। समस्या यह है कि 30 करोड़ की आबादी वाले देश में, उस वक्त भारत की आबादी 30 करोड़ थी, 6 करोड़ लोग अछूत कहलाते हैं। 30 करोड़ की आबादी वाले देश में 6 करोड़ लोग अछूत कहलाते हैं। उनके स्पर्श मात्र से धर्म नष्ट हो जाएंगे। उनके मंदिरों में प्रवेश से देवगण नाराज हो जाएंगे। देवगण मतलब देवता नाराज हो जाएंगे। कुएं से उनके द्वारा पानी निकालने पर कुआं अपवित्र हो जाएगा। ये सवाल 20वीं सदी में किए जा रहे हैं, जिन्हें सुनते हुए शर्म आती है। ये भगत सिंह कमेंट करते हैं। फिर एक उनका बहुत महत्वपूर्ण वाक्यांश है, वो देखिए, बहुत दिलचस्प है। और भारत रत्न, हमारी मौजूदा सरकार जो है भारतीय जनता पार्टी की, जिनको उन्होंने भारत रत्न दिया, उनके बारे में भगत सिंह ने किस प्रकार कमेंट किया है। हम जानते हैं कि उनका भारत के समाज में, आज़ादी की लड़ाई में, शिक्षा आंदोलन में एक महत्वपूर्ण योगदान भी था। मैं मदन मोहन मालवीय जी की चर्चा कर रहा हूं। मदन मोहन मालवीय जी ने बीएचयू स्थापित करके बहुत बड़ा काम किया, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन भगत सिंह मदन मोहन मालवीय के संकीर्ण विचारों को भी अटैक करने से परहेज नहीं करते। वो क्या कहते हैं सुनिए। ये शायद ही लोगों ने भगत सिंह की इन बातों को ध्यान से कभी देखा, सुना या पढ़ा होगा। एक तरह से मदन मोहन मालवीय जी के ब्राह्मणवादी संस्कारों को एक तरह से आड़े हाथों लेते हुए कहते हैं, मैं कोट करता हूं, कुत्ता हमारी गोद में बैठ सकता है, हमारी रसोई में निस्संग फिरता है, लेकिन एक इंसान का हमसे स्पर्श भी हो जाए तो बस धर्म नष्ट हो जाता है। इस समय मालवीय जी जैसे बड़े समाज सुधारक, इस समय मालवीय जी जैसे बड़े समाज सुधारक अछूतों के बड़े प्रेमी हैं और न जाने क्या-क्या क्या क्या पहले एक मेहतर के हाथों गले में हार डलवा लेते हैं, लेकिन कपड़ों सहित स्नान किए बिना स्वयं को अशुद्ध समझते हैं। ये उसी किताब से, उसके 21वें 22वें पेज से मैं आपको उद्धृत कर रहा हूँ ये बात। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि भगत सिंह के दिमाग में सिर्फ राजनीति, सिर्फ अर्थव्यवस्था, सिर्फ उस समय की पत्रकारिता ही नहीं थी, सिर्फ साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलन में जो उस वक्त राजनीतिक लड़ाई थी वही केवल नहीं थी, बल्कि समाज के उन पहलुओं पर भी वो बहुत गंभीर थे इतनी कम उम्र में, जो आज भी आजाद भारत में हमारे सामने गंभीर सवाल और चुनौती बनकर खड़े हैं। और उनमें एक सबसे महत्वपूर्ण सवाल है वर्ण व्यवस्था का, वर्ण उत्पीड़न का, खासकर जो भारत का सबाल्टर्न हिस्सा है, खासकर भारत का जो दलित और आदिवासी हिस्सा है, उस पर जिस तरह के दमन अत्याचार आज भी होते हैं, कैसे भगत सिंह उस वक्त के भारत में ही इन चीज़ों को विजुलाइज कर रहे थे और अपनी बात कह रहे थे। मैं भगत सिंह ने उस वक्त एक किताब आई थी जो बहुत महत्वपूर्ण किताब थी, मिस मेयो की, कैथरीन मेयो। मेयो की किताब को भी भगत सिंह ने कोट किया है अपने उसी आलेख में। भगत सिंह ने अछूतों के एकताबद्ध और संघर्ष के लिए उठ खड़े, उठ खड़े होने का आह्वान किया है और साथ में वो ये भी कहते हैं, वो कहते हैं कि अछूतों को आज की व्यवस्था को बदलने के लिए, अपना हक लेने के लिए खड़ा होना चाहिए, संघर्ष करना चाहिए। और वो कहते हैं कि गुरु गोविंद सिंह की फौज की असली शक्ति तुम ही थे। वो जोड़ते हैं, वो सिख धर्म की उस महान शुरुआत से जोड़ते हैं, महान उस आंदोलन से जोड़ते हैं और कहते हैं कि गुरु गोविंद सिंह की फौज में तुम ही लोग उनकी बुनियादी शक्ति थे। और ये मैं समझता हूं कि ये जो भगत सिंह का रोल है, उससे पूरे दक्षिण भारत का वह आंदोलन भी प्रभावित होता है जो जाति उत्पीड़न के खिलाफ था, जो एक ऐसी व्यवस्था चाहता था जिससे, जिसमें लोगों को सामाजिक न्याय मिल सके। पेरियार ने भगत सिंह के शहीद होने के बाद, उनकी फांसी के बाद अपनी जो पत्रिका थी उसमें एडिटोरियल उनके लिए लिखा था। और एक बहुत महत्वपूर्ण तथ्य और मैं बताना चाहूंगा अपने दर्शकों और श्रोताओं के लिए कि भगत सिंह का जो मशहूर लेख है, मैं नास्तिक क्यों हूं, आजादी की लड़ाई के भगत सिंह पहले बड़े सितारे हैं, पहले बड़े सेनानी हैं जिन्होंने अपने को नास्तिक घोषित किया था। और वो कहते हैं कि मैं नास्तिक क्यों हूं और उसे एलेबोरेट करते हैं। पेरियार ने अपनी पत्रिका में 1934 में वो लेख छापा उनकी शहादत के बाद, और उसका अनुवाद जी जीवानंदम ने किया था।
जी जीवानंदम एक वामपंथी कार्यकर्ता थे, बुद्धिजीवी थे, बहुत मशहूर, और भगत सिंह की शहादत पर जो पेरियार ने लेख लिखा वो अद्भुत लेख है अपने आप में अगर उसको पढ़ा जाए तो। हमारा ये कहना है कि 16-17 साल की उम्र से भगत सिंह ने लिखना शुरू किया था। उन्होंने एक तरह से वैचारिक हस्तक्षेप की शुरुआत आज़ादी की लड़ाई के बौद्धिक संघर्ष में उसी समय कर दी थी जब वो 16-17 साल की उम्र उम्र के थे और 1931 में 23 वर्ष की अवस्था में उन्हें शहादत मिली। मैं समझता हूँ कि भारत के इस महानतम क्रांतिकारी को श्रद्धा सुमन पेश करते हुए आज मैं फिर यही कहूँगा कि ऐसा लगता है कि आज जो भारत के सामने गंभीर चुनौतियां हैं उसमें सचमुच भगत सिंह, अंबेडकर, ये दो जो महापुरुष हैं, जो दो बड़े हमारी आज़ादी के लड़ाई के, हमारे सामाजिक आंदोलन के, हमारे राजनीतिक आंदोलन के जो बड़े दार्शनिक दो हैं, वो अगर एक साथ मिलते हैं तो मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी ताकत बनकर सामने आते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।